हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome to my channel. मैं हूं प्रज्ञा और आप सभी को नवरात्रि और दशहरा की ढेर सारी शुभकामनाएं। नवरात्रि का पर्व है, हर जगह माता रानी के दर्शन करने के लिए लोग दूर दूर से जो भी दर्शनीय स्थल है वहां पर जाते हैं। तो आज मैं भी आपको एक ऐसे ही दर्शनीय स्थल की यात्रा कराऊंगी। तो ये जो मंदिर है, ये जो इस मंदिर की मैं आपको बात कर रही हूँ, छत्तीसगढ़ के janjgir जिला से सिर्फ पाँच किलोमीटर की दूरी पे है और ये स्थित है एक छोटे से गाँव khokhra में। तो ये जो मंदिर है ये बहुत ही मान्यता प्राप्त मंदिर है। कहा जाता है कि जो भी यहाँ पे माता रानी से दिल से मन्नत मांगता है, माता रानी उसे पक्का पूरा करती है। तो आ, मंदिर का जो ट्रस्ट है उसके हिसाब से उन्होंने जैसा हमें बताया कि उनके हिसाब से जो ये मंदिर है, ये इसकी जो स्थापना है वो गांव के गौठिया ने कराई और गांव गांव के गौठिया को माता रानी ने स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि आप मेरा यहाँ पे एक भव्य मंदिर बनाएं। तो चलते हैं गाइस इस मंदिर के दर्शन करने के लिए। और नवरात्रि के समय मंदिर के दर्शन करना तो बहुत ही बढ़िया लगता है, बहुत ही मतलब एक दिल को सुकून देने वाला लगता है। हर जगह रोशनी होती है, माता रानी का दरबार एकदम बढ़िया से सजा होता है। तो चलते हैं गाइस, आगे देखते हैं और दर्शन करते हैं माता रानी के इस मंदिर पे।
पहुंच चुके हैं हम मनका दाई मंदिर। देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी भीड़ है, कितने लोग यहाँ पे माता रानी के दर्शन करने आए हैं और कितनी सारी दुकानें लगी हुई हैं, स्टॉल्स लगे हुए हैं जहाँ से आप अपनी ज़रूरत का सामान भी खरीद सकते हैं और माता रानी के दरबार में चढ़ाने के लिए आप यहाँ से नारियल और प्रसाद भी खरीद सकते हैं। आगे हम चलेंगे माता रानी के दर्शन करने के लिए। ये बहुत ही मान्यता प्राप्त मंदिर है, बहुत ही प्रचलित मंदिर है। देख सकते हैं कितनी भीड़ है यहाँ पे, कितने लोग आए हुए हैं माता रानी के दर्शन से और देख सकते हैं कितनी सुंदर सजावट की गई है मंदिर की नवरात्रि के उपलक्ष्य में। अंदर आपको मैं आगे दिखाती हूँ कि ये कितना सुंदर मंदिर है, कितनी सुंदर आर्किटेक्चर है यहाँ पे मंदिर की। कई लोग यहाँ पे फ़ोटोज़ वीडियोस ले रहे हैं। इस मंदिर का जो आर्किटेक्चर है वो काफ़ी अलग है। ये जो नया ये नया मंदिर बना है, ये ज़्यादा पुराना नहीं है, कम कुछ नहीं तो चार पाँच साल पहले ही ये मंदिर बना है। पर यहाँ पे जो इसका आर्किटेक्चर है आप मतलब देखने लायक है, कितना सुंदर और कितने कलर्स यहाँ पे यूज़ किए गए हैं। अलग अलग भगवान की प्रतिमाएं दीवारों पे बनाई गई है। देखिए लक्ष्मी माता की है, जगन्नाथ भगवान की भी प्रतिमा है यहाँ पे बनाई हुई दीवारों पर। आगे हम चलते हैं मेन माता के दर्शन करने के लिए, मेन मनका दाई मंदिर माता जो है उसके दर्शन के लिए।
जय माँ मनका दाई। आप हमारे सभी दर्शकगणों की मनोकामनाओं को पूर्ण करें। जय माता रानी। आगे आप देख सकते हैं कितने नारियल बने हुए हैं यहाँ मनोकामनाओं के। और यहाँ पे प्रसाद बांटते हुए पंडित जी। और यहाँ पे एक शिवलिंग भी है और नंदी महाराज भी है। देख सकते हैं प्रतिमाएं कितनी पुरानी दिख रही हैं। और यहाँ पे राम, सीता, लक्ष्मण और शबरी माता की भी मूर्ति है। मंदिर का जो आर्किटेक्चर है वो इतना दिल को छू लेने वाला है, इतना भव्य, इतना सुंदर है, इतना आकर्षक है कि आपको यहाँ पे मतलब आना ही चाहिए। अगर आप इसके आसपास के जो कोई ज़िले में रहते हैं या आपका कभी भी इस तरफ आना होता है तो आप इस मंदिर के दर्शन ज़रूर करिएगा। आगे मैं आपको दिखाती हूँ बहुत ही बड़ा, बहुत ही भव्य, बहुत ही मतलब सुंदर तरीके से सजाया हुआ हनुमान जी की बहुत बड़ी मूर्ति है। ये रही वो मूर्ति, कितना सुंदर सजाया हुआ है, कितनी अच्छी लाइटिंग की गई है। और यहाँ पे फोटोग्राफर भैया वहाँ पे फ़ोटो भी खींच रहे हैं कुछ लोगों की। और यहाँ पे एक श्री राम जी की प्रतिमा भी है। और ये बहुत ही पुराना बरगद का पेड़ भी है यहाँ पे, देखेंगे आप आगे वीडियो में। ये रहा। और यहाँ पे एक बगवा भी है, बाघ।
तो होप करती हूँ गाइस माता रानी के दर्शन करके आपके मन को भी बहुत सुकून मिला होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना है और मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आपको मेरे वीडियोस देखते रहना है। Thank you for watching my video. नमस्ते।